परिवार को समाप्त करें और प्रशासन वाले कह रहे हैं कि हमें आवगत करा दो उन्हें शरम नहीं आ रहे हैं हम लोग अपने परिवार के साथ खड़े हैं और वो जो परिवार हैं हमारा परिवार कितना हताश है किस तरीके से उसने हॉस्पिटल में जा करके और इस तरीके से उसके बाद भी अस्पाताल में भी हमारे बच्चे नहीं बच पाए हैं तो ऐसी घटना इस जिले में इतनी द अभी हमारे महिश भाहिन ने कहा है कि चोक की इंचार्ज और ठाना इंचार्ड सब के सब मिली भगत उसमें कर रहा है यह परताश नहीं किया जाए तब हम लोगों को कमजोर समझने की कोशिश कर रहा है तो उनके दिमाग में गलत फेहम ही है अगर खाल में रहेंगे तो खाल म से मैं यह बता देना चाहता हूं कि जिस तरीके से मुसल्मान परिवार उस घर में रह रहा है उसे वो हटा दें